Hello everyone, welcome to Study Dive. आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं science pedagogy for CTET paper 2। हम इस तरह से स्टडी करेंगे कि जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन साइंस pedagogy में पूछे जाते हैं वो सारे कवर हो जाएं। So now let's start our class. Science की pedagogy स्टार्ट करने से पहले हम सबको पता होना चाहिए कि साइंस क्या है। तो अगर हम इंसान की बात करें, हमारा कैसा नेचर होता है, हम बाय नेचर इंक्विजिटिव होते हैं, अर्जनशील होते हैं। हमें हर टाइम ये जानने का ये होड़ लगी रहती है कि कोई चीज़ कैसे हुई और क्यों हुई। तो इसी सारी प्रोसेस को क्या नाम दे दिया गया, साइंस का नाम दे दिया गया। मतलब क्या है साइंस, एक तरह की प्रोसेस है of fulfilment of the spirit of inquiry in term as science. क्या बोल दिया, साइंस क्या है, एक प्रोसेस है जो क्या करती है, हमारी जो, अ, कु-, नया कुछ जानने की इच्छा है उसको फुलफिल करती है। और क्या है science, product of human activity in the form of a systematic and organised body of knowledge. जब हम किसी यूनिवर्सल लॉ को जान लेते हैं, उसके काउज एंड इफेक्ट को जान लेते हैं, तो हम क्या किस तरह इस चीज़ को करते हैं, एक सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज्ड वे में। तो साइंस क्या है, product of human activity in the form of systematic and organised body of knowledge. फिर आता है और क्या है ये, product of all facts connected with our information, concepts, generalisation, laws and theories. किसका प्रोडक्ट है, किसी एक या दो चीज़ों का प्रोडक्ट नहीं है, ये सबका प्रोडक्ट्स है। जितने भी फैक्ट्स हैं, जितने भी इंफॉर्मेशन है, कॉन्सेप्ट्स हैं, जनरलाइजेशंस हैं, लॉज एंड थ्योरीज हैं, इन सब का प्रोडक्ट क्या है, साइंस है, विज्ञान है। और क्या है, साइंस एक तरह की प्रोसेस है एंड मेथड है, ठीक है, and not the result of the process. Science खुद में ही एक क्या है, प्रक्रिया है, खुद में ही एक मेथड है। It is essentially a process और method of explaining and accumulating the facts. क्या है ये, क्या चीज़ बताएगा ये, एक्सप्लेन करेगा फैक्ट्स को एंड एक्यूमुलेट करेगा। और क्या है ये, प्रोसेस और method adopted in the search of truth. हम साइंस में क्या चीज़ करते हैं, सच जानने की ओर जाते हैं। तो क्या है, कैसी प्रोसेस है ये, कैसा मेथड है जो हमारे हमें सच्चाई जानने में हेल्प करता है।
और क्या है ये? Interconnected series of concepts and conceptions that are developed as a result of experimentation and observation and are helpful of further experimentation and observation. एक तरह की इंटरकनेक्टेड सीरीज है कॉन्सेप्ट्स की, कॉन्सेप्शंस की, जितने भी एक्सपेरिमेंट किए पास्ट में या ऑब्जर्वेशंस हुई, वो सारी चीज़ें हमें क्या करती हैं, हमारे प्रेजेंट में एंड हमारे फ्यूचर में हेल्पफुल रहती हैं। ओके, तो अब अगर आपको पता चल गया कि what is science, तो आप इजीली साइंस की पेडागॉजी क्या है, इसका शिक्षा शास्त्र क्या है, एक टीचर को कैसा होना चाहिए, स्टूडेंट के प्रति हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सारी चीज़ें हम इजीली आंसर कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं नेचर ऑफ साइंस की, जो साइंस है उसका नेचर कैसा है। तो साइंस क्या है? Science is a particular way of looking at nature. और क्या है science? Is rapidly expanding body of knowledge है, इंटरडिसिप्लिनरी एरिया ऑफ लर्निंग है। साइंस जो है ऑलवेज कैसी होती है? टेंटेटिव होती है, इसमें कुछ भी फिक्स्ड या फाइनल नहीं होता है। मान लो किसी साइंटिस्ट ने एक बार डिस्कवरी कर दी तो वो फिक्स्ड या फाइनल नहीं रहेगी, हो सकता है नेक्स्ट कोई साइंटिस्ट आए वो क्या कर दे, उसको गलत प्रूफ करके कुछ नई थ्योरी दे दे। मतलब साइंस हमेशा कैसी रहती है? टेंटेटिव रहती है। जो साइंस है वो किस चीज़ को प्रमोट करती है? ससेप्टिसिज्म को, संदेहवाद को बढ़ावा देती है साइंस। और क्या डिमांड करती है science? Perseverance from its practitioners. Science क्या है? एक तरह की अप्रोच है to investigation and is a process of constructing knowledge. कैसी अप्रोच है? इन्वेस्टिगेट करते हैं जहाँ, और प्रोसेस कैसी है जिससे जो नॉलेज है वो कंस्ट्रक्ट होती है। तो ये क्या आ गया? Nature of science. Science का मीनिंग क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है और नेचर क्या है, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। इसमें से 99% क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे importance and place of science in the school curriculum. अब हम बात कर रहे हैं शिक्षा शास्त्र की, तो डेफिनेटली हम किसकी बात करेंगे? स्कूल करिकुलम की, कि जो साइंस है उसकी क्या इम्पोर्टेंस है, क्या प्लेस है स्कूल करिकुलम में, क्यों इसे पढ़ाने की ज़रूरत पड़ी और क्यों इसे पढ़ाना, पढ़ाया जाना चाहिए। तो सबसे पहले आती है utilitarian value of day to day use. कैसा मूल्य है इसका? उपयोगी मूल्य आ गया इसका।
मतलब जैसे अगर आप पुराने ज़माने की बात करो तो पहले क्या थी, लाइट नहीं होती थी, हम कैंडल्स का यूज़ करते थे, लैम्प्स का यूज़ करते थे फॉर लाइट। बट जैसे जैसे डिस्कवरीज हुई, जैसे जैसे साइंस डेवलप हुई, वैसे वैसे क्या आ गई, इलेक्ट्रिसिटी आ गई, इलेक्ट्रिक बल्ब आ गए। के पहले हम क्या करते थे, पैदल चलते थे, हॉर्सेस पे चलते थे या कार्स का यूज़ करते थे। बट फिर क्या आ गई, गाड़ियाँ आ गई। तो ये सब किसकी वजह से पॉसिबल हो पाया है, विज्ञान की वजह से। तो जो साइंस है उसका क्या है, उपयोगी मूल्य है हमारी डे टू डे लाइफ में। फिर आता है इंटेलेक्चुअल वैल्यू। इंटेलेक्चुअल वैल्यू किस तरह से आ गई कि जो साइंस है वो एक तरह से एक ह्यूमन बीइंग को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराती है जिससे कि वो अपनी मेंटल, अपनी reasoning, imagination, memory, observation, analysis, इन सब की डेवलपमेंट कर सके, अपनी थिंकिंग को एक सिस्टमेटिक रूप दे सके। तो इसकी क्या आ जाती है, इंटेलेक्चुअल वैल्यू आ जाती है। फिर आती है डिसिप्लिनरी वैल्यू। जो साइंस है वो क्या है, एक तरह से हमारी पर्सनैलिटी को डेवलप करती है एज अ होल। क्या करती है ये, डेवलप करती है हमारी पर्सनैलिटी को एज अ होल। ओके, मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड रहती हैं, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी रहती है, सीरियसनेस रहती है, सिस्टमेटिक थिंकिंग होती है। ये क्या करती है, हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसकी टोटल ट्रांसफॉर्मेशन कर देती है। तो इसीलिए इसकी क्या है, डिसिप्लिनरी वैल्यू भी है। मतलब ये हमें हेल्प करती है जज करने में कि क्या सही पॉइंट है, क्या गलत है, ओके, क्या अभी तक इल्यूजन था और क्या रियलिटी है। फिर आती है कल्चरल वैल्यू। कल्चर से, सभ्यता से हमारा क्या मतलब हुआ कि हम जहाँ पे रहते हैं, जिस टाइप का हम फूड खाते हैं, जो हमारा रहन सहन है, जिस तरह के हम कपड़े पहनते हैं, ये सारी चीज़ें किस में आ जाती हैं, कल्चर में आ जाती हैं। ओके, तो जो साइंस की कल्चरल वैल्यू किस तरह आ जाती है कि साइंस किसी भी कल्चर की को प्रिजर्व करने में हेल्प करती है। फिर आती है मोरल वैल्यू। मोरल वैल्यू और साइंस का किस तरह से रिलेशनशिप है, ये बोला जाता है कि जैसे साइंस में हम क्या करते हैं, सच जानने की ओर जाते हैं, तो सच जानने की ओर जाना और भगवान को ढूंढना दोनों क्या हैं, एक जैसे हैं। इसीलिए इसको क्या इंडिकेट किया गया है कि जो साइंस है उसकी मोरल वैल्यू भी है। फिर आती है एस्थेटिक वैल्यू। एस्थेटिक वैल्यू मतलब सौंदर्य मूल्य। किस तरह से हुआ कि मान लो आप कोई डिस्कवरी करते हो, तो आपको उससे कितनी खुशी मिलेगी अगर आप कुछ नया डिस्कवर करोगे, उससे ज-, जो दुनिया में पहले कभी चीज़ नहीं हुई हो वो आप डिस्कवर करोगे, तो वो चीज़ आपको एक अलग खुशी देगी। इस चीज़ को क्या बोला गया है, एस्थेटिक वैल्यू। फिर आती है social value, vocational value and psychological value. ये क्या करती है, हमारे समाज को बेहतर बनाती है साइंस। वोकेशनल वैल्यू इस तरह से आ जाती है कि साइंस ने क्या दिया है, हमें व्यवसाय दिया है डिफरेंट टाइप का, तो इसकी वोकेशनल वैल्यू है। साइकोलॉजिकल वैल्यू इस तरह से आ जाएगी कि जब हम कुछ, जो हमारे अंदर एक स्पिरिट है ऑफ इंक्वायरी, जब वो सेटिस्फाई हो जाती है तो हमारा माइंड भी सेटिस्फैक्ट्री फील करता है। इसीलिए साइंस की क्या है, साइकोलॉजिकल वैल्यू भी बताई गई है। अब आता है एम ऑफ टीचिंग साइंस, कि जो स्कूल है उसमें साइंस को क्यों पढ़ाया जाना चाहिए। तो क्या एम है कि इसका एम है कि बच्चों को क्या करना है, परिचित करवाना है कि साइंस का क्या इम्पैक्ट है हमारे इन्वायरमेंट पे, हमारी सराउंडिंग पे, और उनमें क्या करना है, इंटरेस्ट को डेवलप करना है कि वो साइंस की स्टडी में ज़्यादा इंटरेस्ट लें। और क्या एम है, to provide knowledge about the basic primary facts, principle and theories related to science. क्या प्रोवाइड करना है उनको, नॉलेज प्रोवाइड करनी है जो बेसिक प्राइमरी फैक्ट्स हैं, प्रिंसिपल हैं, थ्योरीज हैं, जो हर इंसान की डेली लाइफ में काम आती हैं। और क्या है, to cultivate the habit of systematic and logical thinking. क्या चीज़ उनमें बढ़ानी है, सिस्टमेटिक और लॉजिकल थिंकिंग को बढ़ावा देना है, उनमें ये हैबिट बनानी है। और क्या चीज़ आएगी, to develop scientific attitude among children. क्या डेवलप करना है, साइंटिफिक एटीट्यूड डेवलप करना है अमंग चिल्ड्रन। डिसिप्लिन को डेवलप करना है। और क्या चीज़ आ जाएगी, to develop the habit and ability of drawing, drawing correct inferences out of the available facts and evidences. अब हमारे सामने बहुत सारे फैक्ट्स और एविडेंसेस होते हैं, तो हमें, अ, ये चीज़ होनी चाहिए, इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि हम उसमें से सही चीज़ को चूज़ कर सकें। नेक्स्ट आता है to provide essential base for further studies. और अगर जो साइंस है उसकी स्टडी प्राइमरी लेवल पे, एलिमेंट्री लेवल पे होगी, तो वो चीज़ हेल्प करेगी जब हम हायर एजुकेशन में जाएँगे या साइंस के फील्ड में हम अपना करियर बनाना चाहेंगे, तो उसके लिए हमें बेस की ज़रूरत होगी। और वो बेस कब बनेगा, जब स्कूल्स में जो साइंस है वो एज ए सब्जेक्ट पढ़ाई जाएगी। तो यही सारे क्या हैं, एम हैं साइंस को स्कूल में पढ़ाने के।
Next is role of a science teacher. अगर आप लोग एक टीचिंग एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो एज ए टीचर आपका क्या रोल होना चाहिए ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो एक साइंस टीचर का क्या रोल होना चाहिए कि वो क्या करे, इस बात पे जोर दे कि जितने भी हमारे हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स हैं, कि किस तरह जो अलग-अलग साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स हैं या अलग-अलग डिस्कवरीज हैं उनकी डेवलपमेंट किस तरह से हुई, हमें बच्चों को ये सब बताने पे जोर देना है। और क्या करना है, reduce the overload of memorising facts, कि बच्चे जो फैक्ट्स हैं उनको याद करने की जगह समझें, इस बात पे ज़्यादा जोर देना है। Infuse the spirit of inquiry, provide students with hands on experiences and develop a scientific attitude. क्या करना है, हमने बच्चों में जो स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी है उस चीज़ को बढ़ावा देना है, उनमें साइंटिफिक एटीट्यूड को डेवलप करना है। और क्या करेंगे, development of scientific temper among students, जो वैज्ञानिक स्वभाव है उस चीज़ को हमने बढ़ावा देना है। और क्या आएगा, इंगेज स्टूडेंट्स इन डिस्कशन, हमने बच्चों को इस तरह से डिस्कशन में इंगेज करना है कि वो क्या कर सकें, जो साइंटिफिक मेथड्स में ट्रूथ, ऑनेस्टी और ओपन माइंडेडनेस की वैल्यू छिपी हैं उन सबको जागरूक करना है। और क्या करना है, allowing students to explore their environment, बच्चों को उनका एनवायरनमेंट एक्सप्लोर करने के लिए अलाउ करना है। Encourage students to ask question, कुछ बच्चे होते हैं जो क्लास में चुपचाप रहते हैं, तो हमने सब बच्चों को क्या करना है, एनकरेज करना है कि आप क्वेश्चंस पूछो, जो भी आपकी डाउट्स हैं आप उनको क्लियर करो। तो एज ए टीचर आपको अपने रोल्स के बारे में क्लियरली पता होना चाहिए। अब आते हैं objectives of teaching science at the school stage. क्या-क्या ऑब्जेक्टिव हैं साइंस को पढ़ाने पे एट द स्कूल स्टेज, और यहाँ पे जो हम बात करेंगे वो क्या करेंगे, अपर प्राइमरी लेवल के ऑब्जेक्टिव्स की बात करेंगे। सबसे पहला आता है नॉलेज ऑब्जेक्टिव। क्या करना है कि बच्चों में नॉलेज पहुँचे साइंस के बारे में, ये सबसे पहला ऑब्जेक्टिव आ गया। फिर आता है अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव, कि उन साइंटिफिक फैक्ट्स हैं, जितने भी प्रिंसिपल हैं उनको अंडरस्टैंड करें। देन आता है एप्लीकेशन ऑब्जेक्टिव्स, साइंस को अप्लाई करें, जो हम स्कूल में पढ़ते हैं एज ए स्टूडेंट उसको हम अपनी डेली लाइफ में भी अप्लाई कर सकें। स्किल ऑब्जेक्टिव, साइंस से अलग-अलग स्किल्स डेवलप होती हैं क्योंकि इसकी वोकेशनल वैल्यू भी है, सोशल वैल्यू भी है, तो ये भी क्या है, इसका एक ऑब्जेक्टिव है। फिर आता है interest objective, attitude objective and appreciation objective, कि जो बच्चे का इंटरेस्ट है उसको बढ़ावा देना है, उसमें साइंटिफिक एटीट्यूड को डेवलप करना है। ये सारे क्या आ जाएंगे, objectives of teaching science at the school stage आ जाएंगे।
फिर आता है मेथड्स ऑफ टीचिंग साइंसेज, कि क्या-क्या मेथड हैं साइंस को पढ़ाने के। तो जो मैथ्स है और साइंस के साइंस हैं उनके जो मेथड्स हैं वो कुछ-कुछ सेम हैं। अगर अभी तक आपने सा-, अ, मैथ्स वाली pedagogy की वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी एक बार देख लीजिए, उससे आपको फिर दोनों को साथ में याद रखने में हेल्प मिल जाएगी और थोड़ा आपका बर्डन कम हो जाएगा। तो साइंस को पढ़ाने के जो मेथड्स हैं वो मैथ्स के मेथड से ज़्यादा हैं। जैसे क्या क्या आ गया, लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड, कि लेक्चर भी देगा टीचर और साथ में डेमोन्स्ट्रेट भी करेगा चीज़ों को। फिर आता है प्रोजेक्ट मेथड, ठीक है, ये मेथड सेम वैसे ही है जैसा हमने मैथ्स pedagogy में पढ़ा था। फिर आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, ये भी कहाँ पढ़ा था हमने, मैथ्स pedagogy में पढ़ा था। Then lecture method, lecture method में क्या करेगा टीचर, सिर्फ लेक्चर देगा। Laboratory method, assignment method, unit of topic method and heuristic method. Heuristic method क्या चीज़ होता है, ह्यूरिस्टिक मेथड में जो टीचर है वो क्या करेगा, बच्चों को एक प्रॉब्लम दे देगा और खुद क्या करेगा, ऐसे गाइड के रूप में काम करेगा। मतलब बच्चों को प्रॉब्लम दे दी, अब बच्चे क्या करेंगे, खुद से ट्राई करेंगे उसके सॉल्यूशन तक पहुँचने में, ठीक है। यहाँ पे जो टीचर है वो टोटली क्या करेगा, एक फैसिलिटेटर की तरह ही काम करेगा। तो इनमें से जो इम्पोर्टेंट मेथड है साइंस टीचिंग में वो कौन से हैं, lecture cum demonstration method, project method and problem solving method. सबसे पहले बात करेंगे लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड की। लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड क्या है, जिसमें टीचर लेक्चर के साथ-साथ अपने टॉपिक के बारे में डेमोन्स्ट्रेट भी करेगा। तो ये क्या है, most useful and practical method है in the available circumstances of our schools. जिस तरह की हमारी कंट्री है, हमारी इकोनॉमिकल कंडीशंस हैं, उसके अकॉर्डिंग जो लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड है वो मोस्ट प्रैक्टिकल एंड यूजफुल है for teaching science subject in our schools. फिर आता है ये क्या हेल्प करता है साइंटिफिक फैक्ट्स और प्रिंसिपल्स को प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट करने में और साथ में एक्सप्लेन करने में हेल्पफुल है। ओके, तो मान लो अगर कोई टीचर है, उसको क्या करना है, वाटर पंप के बारे में बच्चों को पढ़ाना है। क्या टॉपिक है, वाटर पंप। तो टीचर क्या कर सकता है, वाटर पंप को शो करके इसके अलग-अलग पार्ट्स की वर्किंग को बता के, इसकी कंस्ट्रक्शन को बता के साथ में डेमोन्स्ट्रेट कर सकता है और एक्सप्लेन भी कर सकता है। इससे क्या होगा, बच्चों में जो देख के बच्चा ज़्यादा अच्छे से सीख पाएगा। ओके, तो जब जो टीचर है वो डेमोस्ट्रेट करेगा तो बच्चे क्या कर सकते हैं, क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं जो भी उनके डाउट्स हैं, और साथ में टीचर भी बच्चों से क्वेश्चन पूछ सकता है। तो मतलब जो बच्चे हैं और टीचर हैं दोनों ही क्या हैं, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स हुए लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड में। ओके, नॉर्मली लेक्चर मेथड में क्या चीज़ होती है कि जो टीचर है वो एक्टिव होता है और बच्चे पैसिव रोल में होते हैं। But lecture cum demonstration method में क्योंकि बच्चे देख भी रहे हैं, साथ में टीचर एक्सप्लेन भी कर रहा है, उनसे क्वेश्चंस भी पूछ रहा है और बच्चे भी क्वेश्चंस कर रहे हैं टीचर से, तो बच्चे भी क्या है, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स होते हैं। तो ये क्या चीज़ आ गई कि इसमें जो टीचर है वो क्या रहेगा, सेंटर रोल में रहेगा, बट एक्टिव पार्टिसिपेंट्स की बात करें तो टीचर भी एक्टिव होगा और स्टूडेंट्स भी एक्टिव होंगे। अब आती हैं इसकी मेरिट्स। क्या मेरिट्स होगी, इसकी एडवांटेजेस होगी। एक्टिव पार्टिसिपेशन होती है बच्चे की भी, टीचर की भी। हेल्प इन मेंटल डेवलपमेंट, बच्चे की मेंटल डेवलपमेंट में हेल्पफुल है किस तरह से, क्योंकि बच्चे ऑब्जर्व करते हैं चीज़ों को तो क्वेश्चन करते हैं, तो इससे उनकी रीजनिंग करने की और उनकी मेंटल एबिलिटीज़ डेवलप होती हैं। Helping the task of the teacher, clear and permanent knowledge, economical method. क्या है, क्योंकि इससे क्लियर और परमानेंट नॉलेज मिलती है, क्योंकि बच्चा देख के कुछ सीख रहा है तो नॉलेज है वो क्लियर और परमानेंट होती है। और ये चीज़ क्या करती है, हेल्प करती है टीचर को उसके टास्क में कि एज ए टीचर हमारा क्या टास्क है कि जो नॉलेज हम बच्चों तक पहुंचाना चाहते हैं वो अच्छे से बच्चों को समझ में आए, बच्चों तक पहुंच जाए। तो जब बच्चे ऑब्जर्व करते हैं चीज़ों को, टीचर से क्वेश्चनिंग करते हैं, तो जो नॉलेज है उनमें परमानेंट होती है और क्लियर होती है, जो चीज़ टीचर को चाहिए, इसीलिए ये हेल्प करती है to the task of the teacher. और साथ में क्या है, ये इकोनॉमिकल मेथड है। जिस तरह से हमारी कंट्री की कंडीशंस हैं, सर्कमस्टांसेस हैं, तो लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड कैसा है, टाइम सेविंग भी है और साथ में इकोनॉमिकल भी है। Money saving and time saving, इसीलिए इसको क्या बोला गया है, इकोनॉमिकल मेथड। बट इसके साथ साथ कुछ डीमेरिट्स भी आती हैं, जैसे इसमें टीचर और बच्चा दोनों क्या है, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स हैं, बट जो सेंटर रोल है वो किसका है, टीचर का है। क्योंकि टीचर क्या करता है, टीचर ही लेक्चर देगा और टीचर ही जो एक्सपेरिमेंट है उसको परफॉर्म करेगा। बट साइंस में क्या होना चाहिए, लर्निंग बाय डूइंग होनी चाहिए, मतलब बच्चा खुद से लर्न करे और खुद से ही परफॉर्म करे। बट क्योंकि टीचर सेंटर रोल में है, टीचर ही अपरेटस को परफॉर्म करता है, तो इसीलिए लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ रहता है, बच्चे लर्निंग बाय डूइंग नहीं सीख पाते हैं। ओके, और ये क्या है, इसकी एक डीमेरिट है। बट अदरवाइज ये क्या है, एक बेहतर तरीका है, अ, साइंस को पढ़ाने का।
नेक्स्ट है प्रोजेक्ट मेथड। प्रोजेक्ट मेथड हमने मैथ्स में भी डिस्कस किया था। तो प्रोजेक्ट मेथड अगेन क्या है, किलपैट्रिक ने दिया था कि, और क्या है, किलपैट्रिक ने क्या बोला था कि प्रोजेक्ट क्या है, a unit of whole order purposeful activity carried on preferably in its natural setting. क्या है, एक project is a unit of whole order purposeful activity carried on preferably in its natural setting. ऐसे ही जे स्टीवेंसन ने क्या बोला था, a project is a problematic act carried to completion in its most natural setting. और बेलार्ड का क्या बोलना था, project is a bit of real life that has been imported into the school. ये जिस तरह की स्टेटमेंट्स हैं एग्जैक्टली वैसी आपको याद रखनी है और किस एजुकेशनिस्ट ने बोली है ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि पेडागोजी में इस तरह की कोई स्टेटमेंट दी होती है और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और क्या याद रखना है कि प्रोजेक्ट मेथड किसने डेवलप किया था, तो डॉक्टर किलपैट्रिक ने। अब बात करते हैं मेरिट्स ऑफ प्रोजेक्ट मेथड। जो प्रोजेक्ट मेथड है उसके क्या मेरिट्स हैं, तो ये क्या है, साइकोलॉजिकल साउंड है, साइकोलॉजिकल मेथड है, प्रैक्टिकल एंड अप्लाइड अप्रोच होती है, provide integration of physical and mental activities, democratic method of teaching, development of social virtues, clear and permanent knowledge, reducing the load of homework, provide teaching through correlation. Project method में आपको पता ही है हम क्या चीज़ करते हैं, बच्चों को उनकी चॉइस के, उनके इंटरेस्ट, उनके एटीट्यूड के अकॉर्डिंग टीचर उनको चांस देगा कि आप कोई प्रोजेक्ट चूज़ कर लो और उसको प्लान करो, खुद से एग्जीक्यूट करो। तो इसीलिए कैसा है, साइकोलॉजिकल मेथड है, क्योंकि इसमें क्या चीज़ आएगी, जो बच्चा है वो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट को चूज़ कर सकता है। तो ये इंडिविजुअल डिफरेंसेस को भी कम करता है और क्या है, एक तरह से प्रैक्टिकल है, बच्चा खुद से लर्निंग बाय डूइंग करेगा, खुद से ही काम करेगा और खुद से लर्न करेगा। इससे उसकी फिजिकल और मेंटल जो एक्टिविटीज़ हैं वो क्या होंगी, डेवलप होती हैं। डेमोक्रेटिक मेथड है टीचिंग का और साथ में सोशल इंटरेक्शन भी इससे डेवलप होती है। तो जब बच्चा खुद से चीज़ों को करता है, खुद से लर्न करता है, तो नॉलेज कैसे होती है, क्लियर एंड परमानेंट नॉलेज होती है। तो ये क्या है, मेरिट्स ऑफ प्रोजेक्ट मेथड आ गई। ठीक है, प्रोजेक्ट मेथड में नॉर्मली क्या चीज़ होती है कि टीचर क्या करेगा, सिचुएशन प्रोवाइड कर देगा, फिर जो बच्चे हैं वो चूज़ करेंगे अपने पर्पस के अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट को, उसको प्लान करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, देन इवेलुएट करेंगे और सबसे एंड में रिकॉर्ड करेंगे प्रोजेक्ट को। तो टोटली क्या है, ये स्टूडेंट सेंटर मेथड है, जो स्टूडेंट है वो क्या है, एक्टिव पार्टिसिपेंट हो गया। ओके, अब रोल ऑफ ए टीचर क्या होना चाहिए प्रोजेक्ट मेथड में? टीचर का रोल है बच्चों को गाइड करे, हेल्प करे उनकी प्लानिंग में कि प्रोजेक्ट को किस तरह से प्लान करना है, जब ज़रूरी हो तब उनको हेल्प प्रोवाइड करे, सुपरवाइज करना है बच्चों को कि किस तरह से वो एग्जीक्यूट कर रहे हैं, किस तरह से प्लान कर रहे हैं अपने प्रोजेक्ट को। और क्या करना है, फ्रेंडली और डेमोक्रेटिक एटमॉस्फेयर को क्रिएट करना है क्लासरूम में, जिससे कि बच्चे एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सकें अच्छे से। तो ये क्या होगा, रोल ऑफ ए टीचर। मतलब मेनली प्रोजेक्ट मेथड में टीचर एक गाइड की तरह काम करेगा। तो मेरिट्स के साथ डीमेरिट्स भी हैं, जैसे कि एक तो ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और दूसरा क्या है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स भी आ जाते हैं कि बहुत सारे अपरेटर्स की ज़रूरत पड़ेगी या अलग-अलग चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो हो सकता है वो फाइनेंशियली बच्चों के पास अवेलेबल ना हो। तो ये क्या आ गई इसकी डीमेरिट्स आ गई। नेक्स्ट मेथड है problem solving method. Problem solving method को हमने मैथ्स pedagogy में भी डिस्कस किया है, तो अगेन मैं यही बोलूँगी कि आ, एक बार आप ये पढ़ने के बाद उसको भी ज़रूर रीड कर लें, जिससे कि फिर आपको इजी हो जाएगा दोनों को याद रखने में, क्योंकि इसमें भी हम सेम वही चीज़ डिस्कस करेंगे जो मैथ्स pedagogy में करी थी कि टीचर क्या करेगा, इसमें बच्चों को एक प्रॉब्लम दे देगा और बच्चे क्या करेंगे, उस प्रॉब्लम को एनालाइज करेंगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। मतलब सिर्फ टीचर ने क्या करनी है, अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है, एक वैसी सिचुएशन को प्रोवाइड करना है। ओके, तो क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व रहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में कि सबसे पहले टीचर क्या कर देगा, एक प्रॉब्लम को क्रिएट करेगा, ये एक या सिचुएशन क्रिएट करेगा। फिर क्या करना है, अंडरस्टैंड करना है बच्चों ने उस प्रॉब्लम को, फिर उस प्रॉब्लम से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन या डाटा होगी उसको कलेक्ट करना है, then analyse करना है प्रॉब्लम को, फिर एक टेंटेटिव सॉल्यूशन तक पहुंचना है और एंड में उस सॉल्यूशन को क्या करना है, सिलेक्ट करना है कि कौन सा सॉल्यूशन, कौन सा हिपोथेसिस सही है, और लास्टली अप्लाई कर देना है उस हिपोथेसिस को उस प्रॉब्लम में। क्या क्या, अ, स्टेप्स आ जाएंगे, एक सबसे पहले एक प्रॉब्लम आ गई हमारे पास, एक प्रॉब्लम सिचुएशन आ गई, फिर क्या किया, उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड किया, अंडरस्टैंड करने के बाद क्या किया, इंफॉर्मेशन या डाटा क्या किया, कलेक्ट किया, फिर एनालाइज किया उस डाटा को, then क्या किया, एक हिपोथेसिस बना दिया और उस हिपोथेसिस में से एक जो बेस्ट है उसको सिलेक्ट किया और फिर उनको अप्लाई कर दिया। तो ये सारे क्या हैं, ये स्टेप्स हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में।
तो अगर टीचर के रोल की बात करें तो टीचर का क्या रोल होना चाहिए? Ensure an atmosphere of freedom in the class. एक फ्रीडम, एक आज़ादी वाला एटमॉस्फेयर बनाना है कि जिससे बच्चे क्या कर सकें, बच्चों को वो फील आए कि हम क्या कर सकते हैं, इस प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व कर सकते हैं, वो क्वेश्चनिंग कर सकें, खुद से एक सॉल्यूशन तक पहुँच सके। क्रिएट द प्रॉब्लम सिचुएशन, एक प्रॉब्लम सिचुएशन क्रिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Assist the student in accepting, defining and stating the problem, then help the student in analyzing the problem and in breaking up the problem into simple units. क्या करना है कि बच्चे एनालाइज करें प्रॉब्लम को और उसको अलग-अलग पार्ट्स में तोड़ के देखें। Help the student develop an attitude of open mindedness and critical inquiry. और एंड में exhibit spirit of inquiry and discovery. ये सारे क्या हैं, रोल ऑफ टीचर। टीचर को ये सब करना है जिससे कि जो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है वो सक्सेसफुल हो सके। तो ये क्या आगे डिफरेंट मेथड्स हमने पढ़ लिए, जो साइंस है उसका रोल क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, टीचर का क्या रोल होना चाहिए और साइंस का मीनिंग एंड कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। तो अब देखते हैं इससे रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है which amongst the following is incorrect about science. हमें बताना है कि साइंस के बारे में इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। तो फर्स्ट है science is cumulative and endless series of empirical observation. क्या है, कॉम्युलेटिव है and endless series of empirical observations है। Science is bringing all phenomenon happening around us. Science is based on the information of concepts and theories. Science is the process of acquiring and defining knowledge. तो ये क्या एक तरह का साइंस का किस तरह का नेचर है, तो हमें क्या चीज़ चूज़ करनी है जो इनकरेक्ट है। तो क्या है, कॉम्युलेटिव भी है और endless series of empirical observations होती है। क्या है, जो फिनोमिना हमारे सराउंडिंग में होते हैं वो सारे ही क्या है, साइंस है। कैसी प्रोसेस है, एक्वायरिंग एंड डिफाइनिंग नॉलेज भी है। तो यहाँ पे जो हमें इनकरेक्ट लग रहा है वो क्या है, science is based on the formation of concepts and theories. हमने पढ़ा था कि साइंस किसका प्रोडक्ट है, कॉन्सेप्ट्स का, थ्योरीज का, जितने भी लॉज थे के जितने भी ट्रूथ हैं उन सब का क्या है, ये प्रोडक्ट है। तो यहाँ पे सिर्फ दिया गया है कि किसका है, कॉन्सेप्ट एंड थ्योरीज पे बेस्ड है, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो इनकरेक्ट आंसर है, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है which of the following is are developed by science. क्या चीज़ साइंस ने डेवलप की? Inquiry, scientific attitude, scientific temper या स्टैटिक माइंडसेट। तो जो साइंस है वो इंक्वायरी को भी डेवलप करता है, साइंटिफिक एटीट्यूड को भी, साइंटिफिक टेम्पर को भी, बट इसमें जो माइंडसेट होगा वो कैसा होगा? ग्रोथ माइंडसेट होगा, स्टैटिक माइंडसेट नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर ए भी सही है, बी भी सही है एंड सी भी। तो ए बी सी किसमें है? फोर्थ में। Fourth is the right answer. Next है which of the following should not be an objective of science education at the upper primary level. Upper primary level में क्या ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए साइंस एजुकेशन का? Emphasizing the textbook definition of concepts, nurturing the natural curiosity of children, inculcating the values of cooperation and concern for life या cultivating scientific temper. तो क्या ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए? ये भी होना चाहिए, ये भी, डी भी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका A, emphasizing the text book definition of concepts. हमें एज it is ज़्यादा जोर किस पे नहीं देना है, जो टेक्स्ट बुक डेफिनेशंस हैं या जो कॉन्सेप्ट्स हैं उन पे ज़्यादा जोर नहीं देना है in the science education at upper primary level. So A is the right answer. Next है the role of science teacher should be to. जो साइंस टीचर है उसका क्या रोल होना चाहिए? तो फटाफट से आप रीड करो और आंसर करो। फर्स्ट है encourage all learners to frame questions of high cognitive abilities, या provide rich variety of learning experience to learners, provide product based teaching learning environment to the learner, या guide learners to practice the memorization of creative ideas. तो जब बात आ जाती है मेमोराइजेशन की, ऑब्वियसली वो आंसर रॉन्ग होगा। Provide product based teaching learning environment to learner, हमने प्रोडक्ट बेस पे भी नहीं जाना है तो ये भी रॉन्ग आंसर हो जाएगा। Provide rich variety of learning experience to learning, ये सही लग रहा है, पॉजिटिव लग रहा है। और ये है encourage all learners to frame questions of high cognitive abilities. अब एज ए टीचर हम इस चीज़ को पे जोर नहीं दे सकते हैं कि जित सारे लर्नर्स क्या हैं, हाई कोग्निटिव एबिलिटी वाले क्वेश्चंस पूछें, क्योंकि इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं वो क्या हैं, बायोलॉजिकल हैं, साइंटिफिक हैं। सो इसका जो सटीक आंसर है वो कौन सा है, B, provide rich variety of learning experiences to learners, जिससे कि हर बच्चा क्या कर सके, हर स्टूडेंट क्या कर सके, सही से साइंस को या कोई और भी सब्जेक्ट है उसको सीख सके। जब हम क्या कर देते हैं, एक rich variety of learning experiences provide करवाते हैं।
नेक्स्ट है which one of the following is not a step of problem solving approach. हमने प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड को डिस्कस किया तो हमें बताना है कि कौन सा इसका स्टेप नहीं है। विजुअलाइजिंग द प्रॉब्लम, यस, हम क्या करेंगे, विजुअलाइज करेंगे प्रॉब्लम को, अटेम्प्ट टू सॉल्व, सॉल्व करने का भी बच्चा ट्राई करेगा, ड्राइंग कंक्लूजन, कंक्लूजन तक पहुँचने की कोशिश करेगा, ऑब्जर्वेशन। सो ऑब्जर्वेशन क्या है, ये किसका था, लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन का स्टेप था। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग में ऑब्जर्वेशन स्टेप नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is not true with respect to the nature of science. कौन सी चीज़ ट्रू नहीं है about nature of science. Science क्या है, is an interdisciplinary area of learning, yes ये सही है। साइंस इज ऑलवेज टेंटेटिव, हाँ हमेशा टेंटेटिव होती है। साइंस प्रमोट्स स्केप्टिसिज्म, संदेहवाद को साइंस बढ़ावा देती है, ये भी सही है। Science is equivalent to a set of facts, तो कौन सा ट्रू नहीं है, D is the right answer. ये सिर्फ to a set of facts के इक्विवेलेंट नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो गया डी। तो ये थे आज के लिए क्वेश्चंस। तो अब आप क्या कर सकते हो, जितने भी टॉपिक्स आज हमने डिस्कस किए उससे रिलेटेड सारे टाइप के क्वेश्चंस को आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आज की क्लास अच्छी लगी हो और थोड़ा सा भी आपको नॉलेज मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नेक्स्ट क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.